दुनिया के वो दस रहसी में लोग चिनकी आस तक नहीं हुपाई पहचान इतिहास में कई ऐसी घटनाई घटी हैं जिन्होंने दुनिया की तस्वीर ही बदल कर रख दी है इनी घटनाओं में से कुछ ऐसे सक सामनी आए हैं जिनकी पहचान एक रहसी ही बन कर रह गए आए जानते हैं ऐसे ही कुछ लोगों को चिनकी पहचान आज भी एक रहसी बनी हुई है सबसे पहले नमबर पर है दे फालिंग मैं जब 9-11 में अमेरिका के ट्विन टावर पर आतंगी हमला हुआ उसे समय एक वैक्ती के सर के बल नीचे किरते तस्वीरों में कैद हुई इस वैक्ती के तस्वीर पूरी दुनिया में चागे पर गिरने वाले की आज सक पहचान नहीं हुपाई है कुछ लोगों के अंदाजे के मताबिक सर के बल नीचे किर रहे वैक्ती का नाम जो नाधरन ब्राइम लेथ है जो रेस्टरोन में काम करेज़ा था पर अधिकारिक रूप से इसकी कभी पुष्टी नहीं उपाई है इसके पाद दोसे नमर पिर है दा हिरोशीमा स्टैक्चू शैलो द्वीति विश्युद्ध की दरान जब हिरोशीमा पर परमारू हमला हुआ तो तीन लाख लोग एक जटके में मौत के मुँ में समाए ये तस्वीत धमाकी वाली जगह से आच सो पचास फीट की दूरी पर कीची गए जहां कोई वैक्ती बैठा हुआ था पर परमारू बंगी ताकत ने उसे पूरी तरह से मिटा दिया सिवा उसकी पच्छाए के इस शायर की वास्तिवक्ता की कभी पहचान नहीं हो पाई की वो कौन था मुसकान के साथ सीन नदी में मृत मिली अंचान लड़की इस लड़की की पहचान कभी नहीं हो पाई ये कौन थी इसके चहरे पर मौत का कोई भेह नहीं था ना ही कोई इसके चहरे पर असंतोस था बलकि इसके चहरे पर एक संतोस से भरी मुसकान थी चौती नमबर पर है केविन कार्टन की तस्वीर में दिखा सुडानी बच्चा सुडानी की याद्रा पर निकले फोटो जर्नलिस्ट केविन कार्टन की इस तस्वीर ने दुनिया में तहलका मचा दिया आजवी नमबर पर हैं माउंट एबरिश्ट पर मिले अंचानलोगों की शोग, ग्रीन बोटों वाले इस शोग की कभी पहचान नहीं हो पाए, जो माउंट एबरिश्ट की चरहाई पर निकले व्यक्ति की थी, एबरिश्ट पर चर्णी की शुरुआत सन 1922 से हुई, पर इस प उप्रेन केव विनिट्सा में मारे गए, आखरी यहूदी की पहचान अब तक अगया, द्वित्ति विश्युद्ध की दरान नाजियों की मौत की मशीनों ने लाखों लोगों का काल ग्रास्प मनाया, उसी दरान ये फोटो खीची गई थी, जो विनिट्सा की आखरी जीव कभी नहीं हुआ, इसने अमेरिकी जहाज को हवा में हाइसिक कर लिया, और दो लाख अमेरिकी डॉलर के साथ जहाज के कहीं उतरने से पहले ही पैरसूट के साथ जहाज से कुदा, लाख को सीसो के बाज़ोद अमेरिकी एजनसियां उसे पकड़ नहीं पाए, काफी मार्क त्वीति विश्विद के खात्में का जिस्म ना रहा था तब ये तस्वीर अलफेड अश्टे द्वारा खीची गई थी इस तस्वीर को खुशियों का आइकॉन मारा गया और इस कबल की तलास की गई पर कभी ये कब सामने आया ही नहीं जिन लोगों ने दावी किये व महिला एक नर्स थी नववी नमबर पर है बबुस्ट का लेडी अमिलकर राश्रपिदी जोन एक कैनेडी की हत्या के समय एक महिला वहां दिखी थी जो कई लोगों के कैमरे में कहद हुई माना जा रहे है कि कैनेडी की हत्या उनके हाथों में पकड़े के कैमरे रूपी पिस ताबित कर पाई इसलिए आज तक कि गुति उलजी हुई है कि कैनोड़ी की हद्था किसी एक वैक्ति ने की थी या उसके साथ कोई और था कोई और था तो ये महिला वहां तक कैसे पहुची और उसकी पहचान अब तक क्यों नहीं हो पाई तस्वी नंबर पर है त्यान आन मैं चॉख पर टैंक के सामने खड़ा वैक्ति चीन में 34 जून 1990 को त्यान आन मैं चॉख पर चीनी सेनद वारा चातों की दमन के समय इस तस्वीर में टैंक के सामने आने माले वैक्ति की अब तक पहचान नहीं हो पाई यह तस्वीर चीनी विरूत का प्रतीक बन गई पर इस रहर्षय में व्यक्ति की कभी पहचान नहीं हो पाई ही गाई से कि वीडियो अच्छे लगए तो लाइक करना मुद भूलेगा और ऐसे ही इंट्रेस्टिंग और रहस्य में वीडियो के लिए इस चानल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलेगा थांक यू